एक केक के नौ टुकड़े किए गए। अगर ब्रिजेश ने पाँच टुकड़े खाए और गीता ने तीन टुकड़े खाए तो केक का कुल कितना हिस्सा खा लिया गया? आइए इस प्रश्न को चित्र द्वारा समझें। मैं यहाँ एक केक बना लेता हूँ। मैं यहाँ केवल एक वृत्त यानी कि सर्कल बना रहा हूँ, क्योंकि ऊपर से देखने पर केक ऐसा ही लगता है। और अब हम इसके नौ टुकड़े कर लेते हैं। ये नौ टुकड़े एक समान हैं, इसलिए हमें केक के नौ समान टुकड़े करने होंगे। और पूछा गया है कि केक का कितना हिस्सा खा लिया गया। पहले हम इस केक को नौ हिस्सों में बांट लेते हैं। इसके लिए हम पहले इसे तीन हिस्सों में बांट लेते हैं। अगर आप नहीं जानते हो तो मैं बताना चाहूँगा कि ये चित्र मर्सिडीज कार के चित्र जैसा लग रहा है। तो अब हमने इसे तीन हिस्सों में बांट दिया है और अब हम इसमें से प्रत्येक हिस्से को तीन हिस्सों में बांटेंगे, जिससे यहाँ कुल नौ हिस्से हो जाएँगे। मैं सभी हिस्सों को एक समान बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि ये सभी हिस्से एक समान दिखाई दें। ये ठीक लग रहा है। तो अब हमने इस केक को नौ बराबर हिस्सों या नौ समान टुकड़ों में बांट लिया है और बताया गया है कि ब्रिजेश ने इसमें से पाँच टुकड़े खाए। तो ब्रिजेश ने एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच टुकड़े खाए। आप कह सकते हैं कि उसने केक का पाँच बटा नौ हिस्सा खाया, लेकिन ये उत्तर नहीं है। यहाँ पर केवल इतना ही नहीं पूछा गया है कि ब्रिजेश ने कितना केक खाया, बल्कि ये पूछा गया है कि ब्रिजेश और गीता ने कुल कितना केक खाया। और बताया गया है कि गीता ने तीन टुकड़े खाए, तो गीता ने एक, दो, तीन टुकड़े खाए। लगता है इन्होंने खाना नहीं खाया था। और अब हमें पूछे गए प्रश्न का उत्तर देना है, केक का कितना हिस्सा खा लिया गया? हम जानते हैं कि केक के कुल नौ समान हिस्से थे, तो कुल कितना हिस्सा खा लिया गया? हम देख सकते हैं कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात और आठ, यानी कि केक का आठ बटा नौ हिस्सा खा लिया गया। तो अब हम इस उत्तर को यहाँ लिख लेते हैं। हम यहाँ आठ लिखेंगे और फिर इस तरह से स्लैश का चिन्ह प्रयोग करके इसके बाद नौ लिखेंगे। ये हो जाएगा आठ बटा नौ, यानी कि केक का आठ बटा नौ हिस्सा खा लिया गया। आइए इसी तरह के कुछ और प्रश्न करें। ईशान ने केक के दो टुकड़े खाए, उमेश ने तीन टुकड़े खाए। अगर शुरुआत में केक के कुल आठ टुकड़े थे तो केक का कितना हिस्सा बाकी बचा? यह काफी रोचक प्रश्न है। मैं इस प्रश्न को नोटपैड में कॉपी और पेस्ट कर लेता हूं। तो चलिए अब इसे हल कर लेते हैं। ये पिछले प्रश्न से काफी मिलता-जुलता प्रश्न है। पहले हम यहाँ केक का चित्र बना लेते हैं।
इस केक में आठ समान टुकड़े हैं। इसे आठ हिस्सों में बांटना आसान होगा क्योंकि आठ एक सम संख्या यानी कि इवन नंबर है। एक बार फिर मैं यहाँ एक वृत्त यानी कि सर्कल बना रहा हूँ। पहले इसे दो टुकड़ों में बांट लेते हैं और अब इसे चार टुकड़ों में बांट लेते हैं। मैं सभी टुकड़ों को बराबर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ और अब मैं इसे दो बार और काटूँगा, जिससे इसके आठ समान टुकड़े हो जाएँगे। तो ये इस केक के आठ समान टुकड़े हैं और बताया गया है कि ईशान ने केक के दो टुकड़े खाए। ईशान ने केक के एक, दो टुकड़े खाए। उमेश ने तीन टुकड़े खाए। उमेश ने केक के एक, दो, तीन टुकड़े खाए। हो सकता है कि आप सोच रहे हों कि इसका उत्तर पाँच है। उन दोनों ने केक के कुल आठ टुकड़ों में से पाँच टुकड़े खाए, यानी कि उन्होंने केक का पाँच बटा आठ हिस्सा खाया। अगर आप ये सोच रहे हैं कि उन्होंने केक का पाँच बटा आठ हिस्सा खाया, तो आप सही सोच रहे हैं, क्योंकि उन दोनों ने कुल आठ टुकड़ों में से पाँच टुकड़े खाए। लेकिन प्रश्न में कुछ और पूछा गया है। यहाँ पूछा गया है कि केक का कितना हिस्सा बाकी बचा, यानी कि ईशान और उमेश के खाने के बाद केक का कितना हिस्सा बाकी बचा। तो उन दोनों के खाने के बाद केक के एक, दो, तीन टुकड़े बचे। कुल आठ टुकड़ों में से तीन टुकड़े बचे, इसलिए हम कह सकते हैं कि केक का तीन बटा आठ हिस्सा बचा। तो अब हम इस उत्तर को यहाँ लिख लेते हैं। तो केक का तीन बटा आठ हिस्सा बाकी बचा। अपने उत्तर की जांच कर लेते हैं और ये सही है।